हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं elin ipo के ऊपर। एलिन अब शेयर बन चुका है आईपीओ से, तो ये क्या मंडे को ढाई सौ रुपये का आंकड़ा ये शेयर आपको छूकर दिखाएगा या फिर मंडे को भी गिरावट होगी स्टॉक में? क्या होंगे दो जनवरी के यानी मंडे के टारगेट्स? तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग रहने वाला है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आज थर्टी फर्स्ट दिसंबर है, तो आप सभी को happy new year in advance. And बात करें elin electronics की, तो लिस्टिंग बहुत ख़राब होती हुई देखने को मिली, नो डाउट। आफ्टर लिस्टिंग सात परसेंट की गिरावट इस काउंटर में आती हुई देखने को मिली। जहां अनुमान था कि दस रुपये ऊपर लिस्टिंग होगी, वहीं दोस्तों गिरावट में लिस्टिंग होती है, दो, आ, लगभग पाँच छः रुपये नीचे लिस्ट होता है। फिर उसके बाद एक बहुत तगड़ा फॉल स्टॉक में देखने को मिलता है। एंड डेफिनेटली दोस्तों एनालिस्ट का मानना था कि लिस्टिंग फ्लैट होगी, बट जिस हिसाब से मार्केट्स ने रिएक्शन दिया है, काफ़ी ख़राब रिएक्शन दिया है। दो आईपीओ लिस्ट हुए थे, एक एसएमई आईपीओ लिस्ट हुआ था एंड एक अपना मेन लाइन आईपीओ लिस्ट हुआ था। दोनों आईपीओज में ख़राब लिस्टिंग थी। मोक्ष ओवरसीज़ का एक आईपीओ लिस्ट हुआ था, वो ऑलमोस्ट दोस्तों उसकी जो ग्रे मार्केट थी वो अट्ठारह परसेंट ऊपर थी, लेकिन लिस्टिंग होती है सोलह परसेंट नीचे। तो दोनों आईपीओज में ख़राब रिस्पॉन्स, ख़राब आप कह सकते हैं लिस्टिंग रहती हुई देखने को मिली। ओवरऑल फ्राइडे के दिन मार्केट्स ने भी कोई इतनी अच्छी तेज़ी नहीं करी, मार्केट्स भी ख़राब ही थे। लगभग पचासी पॉइंट्स नीचे निफ्टी, दो सौ पैंसठ पॉइंट नीचे बैंक निफ्टी एंड तीन सौ पॉइंट्स नीचे सेंसेक्स। ये तीनों काउंटर्स ने एक शानदार, एक बड़ी गिरावट करी है। एंड elin electronics की अगर हम बात करें, आठ मिलियन की वॉल्यूम इस काउंटर में आई है। Seven point eight three percent का दोस्तों गिरावट इस काउंटर ने दिखाया है। एंड आप देख सकते हैं इंट्राडे का हाई टू फोर्टी फाइव का था एंड इंट्राडे का लो टू ट्वेंटी फाइव का था। तो अपने लोज के बेहद करीब स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। बट आई थिंक सो अगर मंडे के दिन दो सौ पैंतीस रुपये का लेवल जो है ये शेयर फिर से रीगेन करता है, तो आई थिंक सो अगेन दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचास रुपये की तरफ ये शेयर आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल सकता है। एंड अगर अपन कंपनी की स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो पाँच रुपये की कंपनी की बुक वैल्यू, फेस वैल्यू है एंड बुक वैल्यू एक सौ ग्यारह रुपये की है। अगर आपने प्रीवियसली पाँच छः आईपीओज आए वो सबको एनालाइज करेंगे तो ये कंपनी कहीं ना कहीं उन सभी कंपनी से बेहतर है। मात्र दो रुपये, दो two, two into zero point four company का प्राइस टू बुक वैल्यू है, जो कि बहुत अच्छा है। एंड डेफिनेटली कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत अच्छे हैं, लॉन्ग टर्म विजन कंपनी का अच्छा है। एंड अगर अपन डिलीवरी की बात करें तो पचास परसेंट की डिलीवरी परसेंटेज दोस्तों आपको फ्राइडे के सत्र में at the time of listing इस काउंटर में आती हुई देखने को मिली है। तो डिलीवरी परसेंटेज काफ़ी बढ़िया आता हुआ देखने को मिला है। एंड रेजिस्टेंस चार्ट की अगर अपन बात करें तो फिर अपडेशन आता हुआ देखने को मिल रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर टोटली चार्ट्स पर यही एक रेजिस्टेंस है टू फोर्टी का। एक बार टू फोर्टी का लेवल अगर शेयर तोड़ देगा तो I think so according to the resistance chart two fifty two तक के लेवल्स आपको देखने को मिलेंगे एंड आफ्टर दैट टू सिक्सटी तक के लेवल्स भी देखने को मिल सकते हैं। सेंटीमेंट्स की अगर हम बात करें तो सेंटीमेंट्स दोस्तों रिटेलर्स के नेगेटिव साइड पर है। जी हाँ दोस्तों, खराब लिस्टिंग के चलते आप देख सकते हैं फिफ्टी परसेंट लोग आप कह सकते हैं कि बियरिश है एंड 50 परसेंट लोग स्टॉक में न्यूट्रल है। तो ओवरऑल रिटेल सेंटीमीटर नीचे का इंडिकेशन देते हुए देखने को मिल रहे हैं। And I think so Monday का दिन काफ़ी क्रूशियल इस काउंटर के लिए रहता हुआ देखने को मिलेगा। अगर मंडे के दिन दोस्तों पाँच छः परसेंट की शेयर तेज़ी करता है तो फिर से इंटरेस्ट बनता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन अगर मंडे के दिन 225 226 का जो उसका लो था, वो शेयर अगर तोड़ता है तो डेफिनेटली दोस्तों 220 तक के भी जोन्स आपको इस काउंटर में देखने को मिल सकते हैं। तो मंडे के दिन मेरी यही सलाह है, वेट करेंगे 230 के लेवल के टूटने का। अगर 230 का लेवल टूटे तो ज़रूर आप खरीद कर चले इंट्राडे बेसिस पर। And I think so intraday में लगभग 240 एंड 250 तक के targets आपको इस काउंटर में देखने को मिल जाएंगे अगर ये शेयर 230 के ऊपर आपको टिकता हुआ देखने को मिले। दो सेकंड तीन सेकंड के लिए भी टिकता हुआ देखने को मिले तो मेरी यह सलाह है कि वेट करें कम से कम पाँच छः मिनट या दस मिनट तक भी अगर स्टॉक दो सौ तीस रुपये के ऊपर बिताए वक्त, देन डेफिनेटली एक अच्छा ब्रेकआउट आपको मंडे के दिन इस काउंटर में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों एडिट फॉर वीडियो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.